धन्यवाद सभबतिजी जी अपनी पार्टी को भी धन्यवाद देता हूँ पिछले धाई दिनों से जो अब विश्वास प्रस्ताव पे जो चर्चा हो रही है उसमें विपक्ष केवल और केवल मनिवपूर पे उन्हें बात करी इससे एक बात तो सपश्च होती है कि इनके इ अंदर घोटालों की लाइन लग गई थी लेकिन इनके सरकार के एक भी मंत्राले के खिलाब एक शब्द नहीं आकाई सिर्फ मनिवपूर की बात करी है आज ये चर्चा इस बात की भी होनी चाहिए जो जो बूल जड़ है ये बार-बार मनिवपूर की बात करते हैं ये ये पर गए थे कुछ लोगों से मिलने के लिए एक वी आईपी विजेटिन की हुई थी यहाँ पर एजेंसियों की खबर भी है और मैं अपने विपक्षियों को ये भी बताना चाहता हूं कि सदन में कुछ ऐसे भी लोग है जिनोंने मनिपूर का एक एक नाला एक एक पहाड़ हुई है उसी की भी जिम्मेदारी पूरी की पूरी कॉंग्रेस के उपर है लेकिन आज चर्चा विश्वास और अविश्वास की हो रही है तो मैं हरीशंकर परसाई जी की उस पंक्ती से बात कहना चाहता हूं कि आत्म विश्वास कई प्रकार का होता है धन का बल का घ्यान क लेकिन मूर्खता का आत्म विश्वास सर्वो पर ही होता है जो इन्हों नहीं दिखाया आज आज इसी मूर्खता का विश्वास इन्हों ने दिखाया है मोदी सरकार के खिलाब अविश्वास तो पस्ता वलाकर मूर्था इसलिए भी क्योंकि इन्होंने अविश्वास और अविश्वसनिये में ये अंतर भी नहीं जानते इनके साथ वर्ष के अंदर जो ये नहीं कर पाए देश के लिए प्रदान मंतरी मोदी जी ने पिछले नौ वर्ष में उससे कई गुना विकास करके दिखाया रही मैं सीधे क्योंकि समय कम है मैं सीधे आता हूँ जो ये बार बार बात करते हैं देश को तोड़ने की जोड़ने की इन्होंने एक यात्रा भी निकाली भारत जोड़ो यात्रा करके मैं 2008 में बीजिंग उलम्पिक्स के अंदर वहाँ पर था और हमें ख़बर लगी कि साब सोनिया गांदी जी राहूल गांदी जी आपसे मिलने आ रहे है ये हमसे मिलने वहाँ पर नहीं आये थे और नहीं कोई मुलाकात हुई क्योंकि इनकी थालिया तो कम्यूनिस पार्टी आफ चाइना ने बिचा रखी थी इनकी मुलाकात कम्यूनिस पार्टी आफ चाइना से हुई ये रिट कंट्रूल से सरकार चलाते थे अगर कोई सैने की कारवाई करे तो उसके खिलाब गद़ारी का मुकदमा चलता है ये उससमें सरकार चला रहे थे डे शुड बी ट्राइ के उपर मुकद्म हांओ क्योंकि चाहिए जाइना के साथ इनके साथ हो रहा था 2018 के अंदर 2018 में यही अविश्वास प्रेस्टाव आया थी इस अविश्वास प्रेस्टाव के अंदर जैसे इस जार राई गानदी ने चिला चिला कर यहांपर बात रखी उसी उसमें भी इन्होंने जोर जोर से कहा कि हिंदुस्तान पहली बार इतिहास के अंदर असुरक्षित है यह बात बार बार कही कि हिंदुस्तान पहली बार इतिहास में असुरक्षित है हिंदुस्तान के लिए तो वह लागू नहीं हुआ लेकिन राजिस्तान के लिए वह जरूर लागू हो गया, राजिस्थान आजी तिहास में पहली बार असुरक्षत है, अपरादों में नमबर वन है, ब्रस्टा चार में आज नमबर वन है, यहाँ पर खड़े होकर बड़े इमोशनल तरीके से राहूल गांधी बोल रहे थे, मैं जा रहा था, मेरी जुबान भी नहीं देखा था, उसके साथ सामोहिक दुशकर्म हुआ, जिन्दा को काटा गया, उसको भट्टी में कोहले की बट्टी में डाला गया, लेकिन इनकी तरफ से एक टूइट नहीं, एक कोई शब्द नहीं, यह शरम आने चाहिए इनको, दूंगर पर, कम नहीं है, दूंगर पूर क अंदर है, नवी क्लास की शक्षक, शक्षक अजाद, पाच लोगा ने दुशकर्म करा, लेकिन इनके उजू भी नहीं रहती, करोली के अंदर, एक इकिस साल की लड़की, आप बात करते हैं, अगर एमोशन है, अगर आप किसी के पिता है, तो इस बात को समझे, एकिस साल की लड़की को पहले अगवा करा गया, और यहाँ पर आप ही की सरकार के जो मुख्य मंत्रियें वो कहते हैं, कि राजिस्थान के अंदर तो अपराद ज्यादा इसलिए हो रहे हैं, क्योंकि हम F.I.R. तुरंट दर्स करा देते हैं, वो भी जूट है, क्योंकि जब उसको करा गया, उसके माता पता तुरंट पुलिस टेशन गए, कि हमारी बेटी को बचा लो, कोई F.I.R. नहीं होई, उन्हें धक्के मार के बाहर निकाला गया, अगले दिन उसके साथ दुश्कर्म हुआ, उसको गोली मारी गई, और गोली से नहीं मारी, तो उसको पर एसिट भे कहते हैं, इनके पार्टी के, ये इतनी जो संवेदन शीलता दिखा रहे हैं, इनके मुक्यमंत्री कहते हैं, ये जितने भी रेप बिक्टम्स हैं, आदे तो जूट हैं, ये इनके मुक्यमंत्री कहते हैं, और बोलते हैं, बाकी आदे, बाकी आदे जो हैं, वो उनके रिस्ते मर्दों का प्रदेश है और उसमें उनके विधाय ठांके लगा के हसते हैं ये किये है कॉंग्रेस का असली चेहरा ये 17 बालातकार हर रोज राजिस्तान के अंदर होते हैं साथ हत्याएं हर रोज होती हैं आप कहा मनिपूर की बात कर रहे हैं आप ही के मंतरी ने वहाँ सदन में खड़े होकर ये बोला कि मनिपूर की तरफ नहीं अपने गरेबान में जहांकिए उसका मंतरी पद छीन ला गया उसको वहाँ सदन में मारा गया ये इनकी असलियत है कॉंग्रेस की ये इनके आपको असलियत बताता हूं कॉंग्रेस की कॉंग्रेस की असलियत और यह आखड़े हैं यह मैं angles कह रहा इनके विदायक इनके विदायकों के बेटे विदायकों के भतीजे विदायकों के PA उनके ओपर दुशकर्म की F.I.R हो रखी है ये है असलियत इनकी लेकिन उनके ओपर कोई कारवाई नहीं हो रही गर्वती गर्वती महिलाओं के ओपर ये जो पैसे बनाते हैं वो इसे अपनी जेब भराई कर रहे हैं तुष्टी करण का उधारन तो राजिस्थान के अंदर इतना भद्दा हो रहा है शायद ही किसी भी प्रदेश बारत के किसी भी प्रदेश में हो रहा हो ये चार साल के अंदर दस पुजारीों की हत्या हुई है धार में एक स्थल बचाने के लिए संतों ने अपना आत्म दाहा करा है राजिस्थान के अंदर तीन सो साल पुराना शिव मंदिर तोडा जाता है उसके उपर जे सरकार के एक खास समुदाई के लिए बिजली का टौती नहीं होगी क्योंकि उनका एक त्योहार है हमें उनसे कोई परिशानी नहीं लेकिन उसी समय वहाँ पर हिंदुआ का भी त्योहार था राम नम भी मनाई जा रही थी उस पर डीजेस के उपर बैन लगाए गए परिशाएपूर के अंदर कनईया लाल की हत्या हुई नजाने कितने कनईया मारे गए हैं वो तो उनका वीडियो नहीं बना यह है असलियत राजिस्थान के लिए कि निनोंने कोई आक्शन ने लिया इनोंने महाल ऐसा बना दिया है वहाँ पर सभापती जी ऐसा महाल बना द पुलीस प्रोटेक्शन के साथ मर्च करती है यह है असलियत इनके चाहिए कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इन बाहर की कोई नों कोई एजेंसी कोई ना कोई संगठन बाहर की कोई नों कोई एजेंसी कहीं ना कहीं इनके साथ मिली वी है मैं तो वापस उसी पे जाता हूँ क्या M.O.I. हुआ था उस समय चाहिना के साथ जो आज तक भारत को नहीं पता कहीं ना कहीं इन्होंने भारत को तोड़ने के लिए सुपारी उधाई भी है भारत को ये तोड़ना चाहते हैं हर तरह से राजिस्तान के अंदर दलितों के ओपर अत्याचार हो रहा है पिछले चार साल के अंदर साथ फीसीदी दलितों पर अत्याचार बड़ा है बीकरेर के अंदर दलित महिला के साथ दुष्कर्म होता है और उसकी हत्या कर दी जाती है जला और जला के अंदर एक नो साल के दलित लड़के को मार दिया जाता है क्योंकि वो पानी पीने गया था जमवा रामगर्द मेरे अपने संच्छदिये छेत्र अंदर एक महिला टीचर को जिंदा जलाया गया वहाँ पर ये दलितव के ओपर अत्यचारिय कर रहे हैं इन्होंने हर तरह से धोका दिया है मैं गोशना पत्र पर आता हूँ इनने गोशना पत्र में भी धोकाग दिया है ये तो अविश्वास लाइक भी नहीं है ये अविश्वास प्रस्ताव हमारे सरकार के खिलाब लाए है ये अविश्वास लाइक भी नहीं है इन्होंने राजिस्थान के साथ विश्वास गात करा है यह असलियत इनकी गोशना पत्र के अंदर ये कहते हैं कि हम हस्त शिर्प कला और हद करा ने देशाले का गटन करेंगे नहीं करा यहां पत्रकार बैठे हैं राजिस्तान के पत्रों पत्रकारों को इन्होंने बेकूब बनाया बोलते हैं हम आपकी सुरक्षा के लिए एक अधिनियम लेकराएंगे साड़े चार साल हो गए एक भी अधिनियम नहीं आया इन्होंने हर तरह से राजिस्तान के साथ विश्वास गात करा है और अविश्वास प्रस्ताब किस के लिए लेकर आए एक ऐसी पार्टी जिसने जो कहा वो करा एक ऐसी पार्टी जिसने बोला धारा 370 हटाएंगे तो हमने हटाया हमने बोला राम बिंदर बनाएंगे तो हमने बनाया हमने बोला आतंक वाद को मूतोर जवाब देंगे तो हमने दिया हर तरह से उस सरकार के खिलाफ ये अब इश्वास प्रस्ताब लेकर आए हैं मैं इनसे आगरे करता हूँ अगली बार ये गोशना पत्र दें तो उसमें एक स्टार लगाएं वो स्टार लगा के बोले Terms and Conditions apply क्योंकि ये जूट बोलते हैं जूट बोलने मलते हैं मैं अभी खतम करता हूँ अपनी बात खतम करता हूँ ये कहकर कि जब जीत न सके बाजी वे हाथ मलने लगे जब जीत न सके बाजी वो हाथ मलने लगे आसमा सी उचाई प्रधान मंत्री मोदी जी और मोदी सरकार के लिए बोल रहा हूं आसमा सी उचाई देख वो जलने लगे अभी अभी तो अभी तो बहुत कुछ तमन्ना है चपन इंच के सीने में अरे रुकिये बैठिये अभी से आपस में क्यों लड़ने लगे यह इनकी अ क्यान इंबाट